Hello guys and welcome back to your channel. और आज मैं आपके सामने लेके आया हूँ एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक Union Budget 2021 के बारे में जानेंगे हम आज के इस वीडियो में। आप में से बहुत से लोगों के मेरे को मैसेज आए थे कि बजट के ऊपर वीडियो बनानी चाहिए आपको पहले, तो पहले हम बजट के ऊपर डिस्कस करेंगे, फिर जनवरी के current affairs सीरीज को शुरू करेंगे। तो दोस्तों बजट की हम दो पार्ट्स में डिस्कस करने वाले हैं, सारे के सारे डिटेल्ड एनालिसिस मैं इस वीडियोस में आपको दूंगा। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं हम आज का ये video part one of union budget 2021 को। तो दोस्तों पहले देख लेते हैं हम कौन-कौन से टॉपिक्स डिस्कस करने वाले हैं आज के इस वीडियो में। तो सबसे पहले हम जानेंगे basics of Union Budget, फिर हम जानेंगे basics of EconomicSurvery, और फिर हम देखेंगे कि constitution में क्या प्रोविजन है Union Budget से रिलेटेड, और फिर हम जानेंगे accounts of Government of India, कौन-कौन से इंपॉर्टेंट अकाउंट्स होते हैं Government of India के, और फिर हम देखेंगे ओवरव्यू लेंगे कि बजट के अंदर जो नंबर्स दिए होते हैं, बहुत सारे नंबर्स होते हैं, तो क्या-क्या नंबर्स उसके अंदर होते हैं वो जानेंगे हम। फिर, फिर हम आ जाएंगे मेन इस साल के बजट पे। तो दोस्तों यदि आपको पहले के पांच टॉपिक्स आते हैं, आपने पहले से पढ़ रखे हैं, तो आप स्किप कर सकते हैं, सीधा पॉइंट सिक्स से आप जो करंट बजट है उसकी डिटेल्स मैं आपको दूंगा। तो पॉइंट सिक्स में हम देखेंगे V-ShapedRecovery, जो कि बजट बात कर रहा है वो क्या होती है उसको जानेंगे हम। फिर हम आखिरी में जानेंगे पिलर्स ऑफ द बजट, जो कि दिए गए हैं बजट के अंदर छह पिलर्स हैं, उनको डिटेल में समझेंगे एक एक पिलर को। तो अगर आप यदि पहले के बेसिक्स जानते हैं तो सीधा आप छह और सात पॉइंट इसमें देख सकते हैं। फिर दोस्तों जो बचे हुए पॉइंट्स हैं वो हम अगली वीडियो में कवर करने वाले हैं ये सारे पॉइंट्स, तो आप अगली वीडियो भी जरूर इसमें देख सकते हैं। तो दोस्तों शुरू करते हैं हम basics of Union Budget से। तो बजट होता क्या है पहले ये जान लेते हैं। तो budget is annual financial statement of revenue and expenditure of the government. तो गवर्नमेंट कितना रेवेन्यू मिलता है गवर्नमेंट को, टैक्स जो लगाती है गवर्नमेंट, और कितना वो खर्च करती है अलग-अलग चीजों पे, उसकी ये स्टेटमेंट होती है। तो ये बेसिकली एक तरह से जैसे कोई कंपनी है उसकी बैलेंस शीट या प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट हर साल आप निकालते हैं, तो वैसे ही ये एक तरह से गवर्नमेंट के बैलेंस शीट और प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट समझ सकते हैं आप इसे, ठीक है। तो एनुअली ये देना होता है Government of India को। और constitution में बजट टर्म यूज नहीं की गई है, तो constitution के अंदर जो बजट का नाम दिया गया है वो है Annual Financial Statement. तो आप इसी से समझ सकते हैं कि ये कैसे बैलेंस शीट और प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट ही है गवर्नमेंट की, क्योंकि एनुअल फाइनेंशियल स्टेटमेंट से ही आपको पता चल जाना चाहिए। तो दोस्तों बजट बनाता कौन है ये भी क्वेश्चन डायरेक्टली पूछा जा सकता है। तो बजट बनाता है budget division of the department of economic affairs in ministry of finance. तो ये बनाते हैं बजट को हर साल।
और जैसे कि आपको पता ही होगा कि स्टेट्स भी अपने अपने अलग अलग स्टेट्स जो है हमारे कंट्री में, वो भी अपने अपने इंडिविजुअल बजट्स पेश करते हैं अपने अपनी लेजिस्लेटिव असेंबली के अंदर, ठीक है। तो ये बेसिक बजट के बारे में था। तो बजट जैसे कि मैंने कहा एक्सपेंडिचर और रेवेन्यू का एक हिसाब किताब है, ठीक है। तो मैं आपको इसमें दिखाता हूं, देखिए तो बजट प्रोफाइल क्या कहती है कि ये जो है हमारे लेफ्ट हैंड साइड पे, ये हमारे जो है वो गवर्नमेंट के जो रेवेन्यू है उसके सोर्सेस हैं अलग अलग, और ये जो राइट हैंड साइड पे है ये कहाँ कहाँ गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर करती है, ये वो डिटेल्स हैं, ठीक है। तो जैसे कि ग्रॉस टैक्स रेवेन्यू कहाँ कहाँ से आया, जीएसटी से कितना परसेंट आया, ठीक है, एक्साइज से कहाँ कितना आया, इनकम टैक्स से कितना आया, तो ये रेवेन्यू के सोर्सेज हैं, उसमें से कितना स्टेट को दे दिया गवर्नमेंट ने, ठीक है। तो ये सोर्सेज हैं। और क्योंकि रेवेन्यू में हमारी कंट्री में कम है एज कंपेयर टू जितना गवर्नमेंट स्पेंड करती है, तो उसकी फाइनेंसिंग भी होनी चाहिए कहीं से, जो डिफरेंस है तो वो कहाँ से, मार्केट से लोन लेती है गवर्नमेंट, ये भी सोर्स है फंड्स का, ठीक है। कैपिटल रिसीप्ट्स यानी कोई कंपनी बेची है गवर्नमेंट ने, पीएसयू बेचा है तो उसका कोई पैसा आया है तो वो कैपिटल रिसीप्ट्स है, तो ये भी बजट के अंदर ही दिखाना होता है गवर्नमेंट को। तो ये सारे हमारे रेवेन्यू के सोर्सेज हैं इस तरफ, और यहाँ पे है एक्सपेंडिचर के सोर्सेज। तो एक्सपेंडिचर में कैसे क्या क्या है कि स्कीम्स पे कितना गवर्नमेंट ने लगा दिया, कितने ट्रांसफर्स दिए स्टेट्स को, ग्रांट्स दिए स्टेट्स को, सेंट्रल सेक्टर स्कीम्स पे कितना लगाया है गवर्नमेंट ने, सब्सिडीज कितनी दी हैं गवर्नमेंट ने, तो ये सारी डिटेल इसमें होती है। और इंटरेस्ट पेमेंट्स कितनी है, ये जो गवर्नमेंट ने लोन्स ले रखे हैं अलग अलग इंस्टीट्यूशन से, तो वो जो है बॉन्ड्स फ्लोट कर रखे हैं गवर्नमेंट ने, तो उनके कितनी इंटरेस्ट पेमेंट है, तो ये भी एक्सपेंडिचर है गवर्नमेंट का। तो ये एक तरह से रेवेन्यू और एक्सपेंडिचर बजट पेश करता है। और आपको इसमें याद क्या रखना है, बजट का ओवरऑल साइज क्या है इस साल, इस साल है 34.83 लाख करोड़, ठीक है। तो ये है बजट का साइज हमारे इस साल, ठीक है। तो ये एक तरह से जैसे बैलेंस शीट में दोनों तरफ इक्वल होती है, तो वैसे ही ये बैलेंस शीट का साइज होता है, तो ये बजट का साइज है हमारे पूरी कंट्री का जो बजट है, ठीक है, 34.83 रुपीस लाख करोड़ में है ये। तो आपको ये फिगर याद रखनी है। अब हम थोड़ा सा जान लेते हैं इकोनॉमिक सर्वे के बारे में। तो इकोनॉमिक सर्वे पे एक पूरी अलग से वीडियो बनाएंगे हम, देखेंगे उसमें इकोनॉमिक सर्वे में क्या क्या डिटेल्स दी गई हैं इस साल की। बट एक बेसिक ओवरव्यू आपको पता होना चाहिए बजट से पहले कि इकोनॉमिक सर्वे क्या होता है, तो वो एक स्लाइड में हम फटाफट से देख लेते हैं। तो हर साल इकोनॉमिक सर्वे एक प्रेजेंट किया जाता है बजट से पहले। तो बजट से पहले एक दो दिन पहले इकोनॉमिक सर्वे को पेश किया जाता है। तो इकोनॉमिक सर्वे होता क्या है? इकोनॉमिक सर्वे में एक स्नैपशॉट होती है ओवरऑल मेजर इकोनॉमिक डेवलपमेंट जो पिछले साल हुई है, ठीक है, जो पिछले साल हुई है वो उसके अंदर कौन कौन सी मेजर इकोनॉमिक डेवलपमेंट्स हैं उसकी डिटेल होती है और क्या आने वाला है उसमें फोरकास्ट भी दिया होता है कि आने वाले साल में हम क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, ठीक है, कि इकोनॉमिक ओवरऑल मैक्रो इकोनॉमिक जो कंट्री का स्टेटस है वो क्या रहने वाली है, क्या सिनारियो रहने वाला है, ठीक है। तो ये दो चीजें होती हैं इकोनॉमिक सर्वे में। और इसे बनाता कौन है? Chief economic adviser ministry of finance में जो है वो बनाते हैं इकोनॉमिक सर्वे को। और इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है आपको जो याद रखना है, बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, theme of the economic survey 2020-21। इस साल के इकोनॉमिक सर्वे की थीम क्या रही? सेविंग लाइव्स एंड लाइवलीहुड्स। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और V-ShapedRecovery, ये भी दोनों हैं ये। तो थीम क्या होगी इकोनॉमिक सर्वे की? सेविंग लाइव्स एंड लाइवलीहुड। ये आपको याद रखना है, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। तो इसके बारे में अलग से वीडियो में हम पूरी डिटेल में जानेंगे, अभी के लिए आपको जानना इतना काफी है। फिर देख लेते हैं दोस्तों कि constitution क्या कहता है एक बजट के बारे में। जैसे कि मैंने कहा कि constitution में बजट एज अ वर्ड पूरा नहीं दिया गया है, उसको क्या दिया गया है नाम? Annual financial statement. तो देखते हैं कौन से आर्टिकल में दिया गया है। तो आर्टिकल 112 में दिया गया है Annual Financial Statement, ठीक है। तो आर्टिकल 112 में दिया गया है। ये मैं आपको इंडियन पॉलिटी की जो सीरीज चल रही थी उसमें भी मैंने आपको ये डिटेल में समझाया हुआ है। तो अगर आप और डिटेल में समझना चाहते हैं तो जो लिंक आपकी स्क्रीन पे फ्लैश कर रहा होगा इस समय, उसको क्लिक करके आप वो भी डिटेल में देख सकते हैं। तो 112 आर्टिकल में दे रखा है Annual Financial Statement. तो ये क्या कहता है 112 आर्टिकल, वो देख लेते हैं कि जो प्रेसिडेंट है वो हर फाइनेंशियल ईयर में अपने दोनों हाउसेज जो हैं लोकसभा और राज्यसभा में पेश करेगा एक स्टेटमेंट जिसके अंदर क्या होंगे, एस्टिमेटेड रिसिप्ट यानी कि जो रेवेन्यू है गवर्नमेंट का, and expenditure of government of India. उस साल के लिए वो हर साल पेश करना मैंडेटरी है प्रेसिडेंट को। तो प्रेसिडेंट के नाम पे गवर्नमेंट पेश करती है, क्योंकि आपको पता ही है एग्जीक्यूटिव यानी कि गवर्नमेंट का हेड कौन है, गवर्नमेंट का हेड प्रेसिडेंट है। तो प्रेसिडेंट के नाम पे Annual Financial Statement हर साल पेश करनी है गवर्नमेंट को, ठीक है। तो ये कॉन्स्टिट्यूशनल रिक्वायरमेंट है। और इसके अंदर क्या समझने वाली बात है कि उसमें क्या-क्या पेश करना है गवर्नमेंट को, तो क्या-क्या पेश करना है, expenditure charged upon the consolidated fund of India. तो कंसोलिडेटेड फंड होता है वो मैं आपको आगे बताऊंगा। उसके अंदर जो जो एक्सपेंडिचर डायरेक्टली चार्ज है, मतलब जिनको वेरी नहीं कर सकती गवर्नमेंट, या वो मैं अगली साइड में देखेंगे हम कि कौन कौन से एक्सपेंडिचर होते हैं, और any other expenditure to be made from the consolidated fund of India, वो सारी डिटेल इसके अंदर होनी चाहिए बजट के अंदर।
तो एक्सपेंडिचर चार्ज क्या होता है कि जैसे कि इमोल्यूमेंट्स और सैलरीज हो गई प्रेसिडेंट की, वाइस प्रेसिडेंट की, जिनको कि चेंज नहीं किया जा सकता, तो वो आपको करना ही करना है, उस पर वोटिंग नहीं होगी, ठीक है। तो जजमेंट है, कोई किस कोर्ट ने कहा है कि इतनी पेमेंट करनी है गवर्नमेंट को, तो उस पर भी कोई डिस्कशन नहीं होगी। तो ये इंटरेस्ट है गवर्नमेंट के डेट का, तो उस पर भी कोई डिस्कशन नहीं होगी, तो वो तो आपको देना ही देना है, ठीक है। तो ये होते हैं एक्सपेंडिचर जो कि चार्ज किए जाते हैं, और इसके अलावा जो होते हैं गवर्नमेंट जो स्कीम्स पे स्पेंड करती है, सब्सिडी देती है, वो सब अलग से पेश करने हैं गवर्नमेंट को, ये दोनों अलग अलग, ठीक। अब हम देख लेते हैं कौन कौन से अकाउंट्स होते हैं Government of India का। तो सबसे पहला मोस्ट इंपॉर्टेंट होता है कंसोलिडेटेड फंड ऑफ इंडिया। तो दोस्तों आप समझ सकते हैं कि एक तरह से गवर्नमेंट का अकाउंट है, जैसे किसी कंपनी का अकाउंट होता है वैसे ही ये कंसोलिडेटेड फंड बनाया गया है constitution के अंदर। कहा गया है कि इसके अंदर ही सारा पैसा जो गवर्नमेंट का रेवेन्यू है या कहीं से लोन ले रही है गवर्नमेंट, वो सारा इसके अंदर आएगा और इसी से गवर्नमेंट फंड से स्पेंड करेगी, किसी भी चीज पे करना है तो। तो पैसा इसमें आएगा और इसी से स्पेंड होगा, और इसकी गवर्नमेंट को अप्रूवल लेना पड़ेगा कहां से, पार्लियामेंट से। तो पार्लियामेंट अप्रूव करेगी कंसोलिडेटेड फंड से, तभी बजट पेश किया जाता है, क्योंकि कंसोलिडेटेड फंड से ही पैसा आ रहा है, गवर्नमेंट बता रही है कितना आ रहा है और कितना निकल रहा है, तो इसीलिए ही अप्रूवल लेना जरूरी है पार्लियामेंट का, इसलिए इसको पार्लियामेंट में पेश किया जाता है और पास कराया जाता है। दूसरा होता है कंटिंजेंसी फंड ऑफ इंडिया। तो इसमें क्या है, कोई आपातकालीन स्थिति में कुछ प्रेसिडेंट के पास फंड्स रखे हुए हैं कि अगर कोई इमरजेंसी सिचुएशन आएगी तो प्रेसिडेंट उस फंड को यूज करके जब तक पार्लियामेंट में अप्रूव नहीं होता उस उस पैसे को वहां से खर्च कर सकते हैं किसी आपातकालीन स्थिति में। तो ये होता है कंटिजेंसी फंड ऑफ इंडिया। और लास्ट होता है पब्लिक अकाउंट्स, जो बाकी बचा हुआ पैसा है गवर्नमेंट का, वो जो कि गवर्नमेंट को रिसीव होना है वो पब्लिक अकाउंट्स के अंदर आता है, ठीक है। तो ये तीन अकाउंट्स हैं बेसिकली। ये मैं आपको बता चुका हूं कि कोई भी रेवेन्यू रिसीव या लोन रिसीव करती है गवर्नमेंट, वो सारा का सारा पार्लियामेंट से अप्रूव कराना पड़ेगा और वो आता है और जाएगा किससे, कंसोलिडेटेड फंड से, ठीक है। ये आपको बता दिया। अब हम देख लेते हैं बजट में इंपॉर्टेंट नंबर्स क्या होते हैं। जो बैलेंस शीट आप देख रहे हैं फिगर में ऐसी, इसके अंदर गवर्नमेंट क्या क्या चीजें बताती है, क्या क्या उनको बताना होता है हर बजट के अंदर। तो सबसे पहले तो actual figures previous financial year में क्या रही। तो अभी करंट फाइनेंशियल ईयर क्या चल रहा है, फाइनेंशियल ईयर 2020-21। तो 2019-2020 जो पिछला फाइनेंशियल ईयर था उसके अंदर एक्चुअल फिगर्स क्या रही, वो जो आप देख रहे हैं रेड बॉक्स के अंदर, वो एक कॉलम में पेश की जाती हैं। फिर बजट की एस्टिमेट्स, पिछले साल जो हमने फोरकास्ट करा था, जो पिछले साल के बजट में करंट फाइनेंशियल ईयर का फोरकास्ट करा गवर्नमेंट ने कि कितना हम एक्सपेंडिचर करेंगे और कितना हम उसके अंदर रेवेन्यू आएगा, उसकी एक कॉलम होगा कि बजट में कितना एस्टिमेट था पिछले साल के और रिवाइज्ड एस्टिमेट और एक्चुअल अभी कितना हो, हो गया है, रिवाइज कर दिया हमने उसको। तो ये दोनों फिगर्स करंट ईयर की, जो करंट फाइनेंशियल ईयर है उसकी पेश करनी होती है गवर्नमेंट को। और तीसरा जो हम अगले साल की प्रोजेक्शन करेगी गवर्नमेंट के अगले फाइनेंशियल ईयर में कितना हम करेंगे। तो ये तीन चीजें इंपॉर्टेंट है। तो चार कॉलम हो गए, actuals for the previous financial year, budget estimates and revised estimate for current financial year and budget estimate for the next coming financial year. तो ये चार चीजें गवर्नमेंट पेश करती है बजट के अंदर, ठीक है। तो ये तो हो गया दोस्तों basic ऑफ बजट। अब हम आ जाते हैं एक्चुअल highlights देखते हैं, इंपॉर्टेंट डिटेल में समझेंगे कि करंट जो बजट था वो कैसा रहा और क्यों अलग-अलग पॉइंट ऑफ व्यू से मार्केट ने इतना अच्छा रिस्पॉन्स दिया, यानी कि फाइनेंशियल मार्केट्स ने कितना अच्छा रिस्पॉन्स दिया इसके बजट के ऊपर, वो क्यों अच्छा रहा, क्यों मार्केट एक हफ्ते तक लगातार बढ़ती रही, नए हाइज बनाती रही और क्यों कैसा रहा ये आम जनता के लिए, ठीक है। तो आज हम बजट की highlights को इसमें अब डिस्कस करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट चीज बजट पर आता है V-ShapedRecovery. तो आप जैसे फिगर में देख रहे हैं, ये अलग-अलग वर्ल्ड की एवरेज और यूरोप एरिया और ब्लू जो लाइन देख रहे हैं आप वो इंडिया को रिप्रेजेंट करती है। तो ये जीडीपी की जो ग्रोथ रेट है, रियल जीडीपी की, वो प्लॉट की गई है गवर्नमेंट ने। तो गवर्नमेंट क्या कह रही है कि पिछले जो फाइनेंशियल ईयर है, जो यानी कि पिछले साल जो कि करंट फाइनेंशियल ईयर है 2020-2021 वाला, उसके अंदर कोविड की वजह से हम एक क्वार्टर एक तरह से पूरा का पूरा हमारा लॉकडाउन में चला गया, तो हमारी इकोनॉमिक एक्टिविटी उस ईयर उस टाइम पे हुई नहीं। तो उस वजह से क्या है, हमारा जीडीपी जो है वो कॉन्ट्रैक्ट कर गया है। तो जैसे कि मैंने इकोनॉमी और बिजनेस वाली वीडियो में current affairs की जो सीरीज थी अक्टूबर टू दिसंबर वाली, उसमें बताया था कि आरबीआई ने कहा था कि हमारी इकोनॉमी टेक्निकल रिसेशन में चली गई है, क्योंकि दो क्वार्टर से लगातार हम फर्स्ट और सेकंड क्वार्टर में कॉन्ट्रैक्ट करा है हमारा जीडीपी। तो इस वजह से जो ओवरऑल जीडीपी है हमारा वो इस साल एस्टिमेटेड है around minus seven point seven percent रहेगा। तो हम कॉन्ट्रैक्ट कर गए हैं। तो ये नॉर्मल हमारी पेस थी, ये जो आप देख रहे हैं ब्लू लाइन, और हम फिर कॉन्ट्रैक्ट कर गए इस साल ड्यू टू कोविड। अब गवर्नमेंट कह रही है कि जो कोविड का असर है वो खत्म हो गया है, वैक्सीन आ गई हैं, हम इकोनॉमिक पाथ दोबारा शुरू हो गए, रिवाइवल शुरू हो गई है, तो हम एकदम से शूटअप कर जाएंगे अराउंड 11% next year, next financial year में हम अराउंड 11% से ग्रो करेंगे। अब ऐसा क्यों है? क्योंकि एक तो रीजन ये है कि इकोनॉमिक एक्टिविटी दोबारा स्टार्ट होगी, दूसरा रीजन क्या है कि हमारा जो बेस ईयर है, जीडीपी ग्रोथ हम प्रीवियस ईयर से निकालते हैं, तो जो बेस हमारा लो है इस साल क्योंकि कॉन्ट्रैक्ट करें हम, तो इससे ही अगले साल की निकालेंगे, तो बेस लो होने की वजह से भी हम अराउंड 11% से ग्रो करने वाले हैं। तो ये वी शेप जो आप देख रहे हैं, ये कह रही है गवर्नमेंट कि हम ऐसे रिकवरी आने वाली है आने वाले फाइनेंशियल ईयर में, ठीक है। करंट फाइनेंशियल ईयर में हम कॉन्ट्रैक्ट करेंगे around minus seven point seven percent of the GDP और अराउंड 11% हम अगले साल ग्रो करने वाले हैं। तो V-ShapedRecovery, ये बेसिक थीम भी है इकोनॉमिक सर्वे की, जैसे कि मैंने आपको बताया था, तो V-ShapedRecovery होती है ये। तो आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा तो आप ये ऐसा चार्ट बना सकते हैं कि हम अराउंड पाँच से छः सात परसेंट तक ग्रो कर रहे थे, कोविड की वजह से गिरे और अब फिर हम ऊपर ग्यारह परसेंट की तरफ रिकवरी आ जाएगी। तो ये है वी शेप्ड रिकवरी का कॉन्सेप्ट जो कि बजट बात करता है जिसके बारे में, ठीक है। अब आ जाते हैं हम सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक पे आज के वीडियो के। इसमें हम जानेंगे छह पिलर्स जिसके ऊपर की बजट बेस्ड है। तो बजट बेस्ड छह पिलर्स पे मतलब कि गवर्नमेंट का जो फोकस है वो इन छह सेक्टर्स पे बेसिकली रहा इस बजट के अंदर, और जो एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट करने वाली है वो इन छह सेक्टर्स में बहुत अच्छे से करने वाली है, जिसकी वजह से मार्केट जो है वो बहुत शूट अप कर गई थी। तो आइए देखते हैं कि ये छह पिलर्स क्या क्या हैं, लेकिन उससे पहले आपको एक चीज और बता देता हूं कि ये फर्स्ट एवर हमारा बजट था जो कि डिजिटल बजट था, जिसको कि प्रिंट नहीं किया गया था, ठीक है। तो ये फर्स्ट एवर हमारा डिजिटल बजट था, Union Budget, तो ये भी पूछा जा सकता है। अब हम देखते हैं कौन कौन से वो छह पिलर हैं। तो फर्स्ट पिलर है हेल्थ एंड वेलबींग। गवर्नमेंट का बहुत ज्यादा फोकस इस बार ही रहा है हेल्थ एंड वेलबींग के ऊपर। तो ये हम जानेंगे इसके अंदर कि गवर्नमेंट ने कितना परसेंट एक्सपेंडिचर इंक्रीज कर दिया इस सेक्टर के अंदर, इस फोकस एरिया के ऊपर। तो फर्स्ट पिलर ये है। फिर हम जानेंगे फिजिकल एंड फाइनेंशियल कैपिटल और इंफ्रास्ट्रक्चर पे गवर्नमेंट ने क्या व्यू रखा है, इस पे बहुत अच्छा फोकस है। ये मेन रीजन रहा है मार्केट्स के इतना चलने का, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर पे जब गवर्नमेंट फोकस करती है तो ग्रास रूट लेवल पे जॉब्स मिलती हैं लोगों को, तो एक्सपेंडिचर की इनकम मिलती है लोगों को, तो उनकी जो खर्च करने की ताकत भी बढ़ती है और इकोनॉमी को बूस्ट मिलता है उससे। तो ग्रास रूट लेवल पे इंफ्रास्ट्रक्चर पे फोकस है गवर्नमेंट का इस बजट में। तीसरा पिलर है inclusive development for aspirational India, कि सबको लेके साथ, सबका साथ सबका विकास। तो ये पिलर है तीसरा। इसके अंदर हम देखेंगे आगे डिटेल में सारे। Reinvigorating human capital, human capital पे फोकस है, इनोवेशन एंड R and D पे फोकस है, और आखिरी है मिनिमम गवर्नमेंट मैक्सिमम गवर्नेंस। ये छह के छह पिलर आपको याद करने हैं। किसी भी लॉन्ग फॉर्म आंसर में पूछा जा सकता है या ऑब्जेक्टिव टाइप में पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन-कौन से बजट फोकस कर रहा था। तो ये छह के छह पिलर आपको याद करने हैं, स्क्रीनशॉट आप इसका ले सकते हैं। अब हम इन, इन पिलर्स को एक एक करके डिटेल में समझेंगे कि गवर्नमेंट ने कितना स्पेंड करा है इस सेक्टर के अंदर और क्या फोकस रहा है, ईच पिलर को डिटेल में देखेंगे। तो पहला पिलर देख लेते हैं हेल्थ एंड वेलबींग। तो इसके अंदर गवर्नमेंट ने क्या-क्या कहा है वो देखते हैं। तो सबसे पहले इसमें चीज देखने वाली है कि होलिस्टिक अप्रोच ली जाएगी टुवर्ड्स हेल्थ। ये हमने देखा था जो आयुष्मान भारत स्कीम है उसके अंदर ना केवल कि क्यूरेटिव अप्रोच दी गई थी, उसमें जो प्रिवेंटिव एक स्ट्रेटजी थी जो कि वेलनेस सेंटर स्टैब्लिश करेगी गवर्नमेंट, तो उन पे भी फोकस था। तो ये एक होलिस्टिक अप्रोच है जिसके अंदर कि हम प्रिवेंटिव, क्यूरेटिव और वेलबींग तीनों एस्पेक्ट्स हेल्थ के देखेंगे, ठीक है। तो और इसके अंदर नेक्स्ट क्या इंपॉर्टेंट रहा, पीएम आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना। इसको हम डिटेल में जनवरी की जो वीडियो देखेंगे गवर्नमेंट स्कीम्स एंड मिशन की, उसमें भी डिस्कस करेंगे। अभी ओवरव्यू ये ले लेते हैं इसमें क्या क्या एक्सपेंडिचर गवर्नमेंट करने वाली है। तो, तो गवर्नमेंट ने कहा है कि इस योजना के अंडर चौसठ हजार एक सौ अस्सी करोड़, ये फिगर इंपॉर्टेंट है, चौसठ हजार एक सौ अस्सी crore over next six years spend कर करेगी गवर्नमेंट, कहां पे, to support health and wellness centres, ये इसके अंदर कहा गया है। फिर इसके अंदर एक integrated public health lab setup करेगी government, critical care hospital setup करेगी और लास्टली स्ट्रेंथन करेगी national centre for disease control, ये स्ट्रेंथन करेगी गवर्नमेंट। और इंटीग्रेटेड हेल्थ इंफॉर्मेशन पोर्टल जो कि जो, जो डेटा होता है सारे इंडियन सिटीजन्स का, जो सेंट्रल हॉस्पिटल्स में दिखाते हैं लोग, उनका एक कंसोलिडेटेड इंफॉर्मेशन पोर्टल बनाएगी, उसको और एक्सपेंड करेगी गवर्नमेंट। तो ये है पीएम आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना जो कि इसमें इंट्रोड्यूस की गई है बजट के अंदर। चौसठ हजार एक सौ अस्सी करोड़ छह साल में गवर्नमेंट स्पेंड करने वाली है। इसके ऊपर डिटेल में हम जानेंगे जनवरी वाली वीडियो के अंदर। नेक्स्ट देख लेते हैं supplementary nutrition programme and Poshan Abhiyan to be merged and new mission Poshan 2.0 will be launch. तो एक दो स्कीम्स को मर्ज करके मिशन पोषण 2.0 करा जाएगा लॉन्च। तो मिशन 2.0 है क्या? जो 112 एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट्स हैं, जो कि आपको पता ही होगा एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट जो नीति आयोग की एक स्कीम है, उसके अंदर फोकस किया जाएगा मिशन पोषण 2 के अंदर कि जो न्यूट्रिशन है वहां के स्पेशली चिल्ड्रन और प्रेग्नेंट वुमेन को, उनकी तरफ फोकस करके वहां से मेल न्यूट्रिशन हटाया जाए, यानी कि उनके वहां के लोगों को न्यूट्रिशन सही से मिले। एस्पिरेशनल जो 112 डिस्ट्रिक्ट है उस पर मिशन पोषण 2 फोकस करेगा। तो ये है, यहाँ पे ये कहा है गवर्नमेंट ने कि मिशन पोषण 2 को लाया जाएगा। अगला, pneumococcal vaccines to be rolled out across the country. और सबसे इंपॉर्टेंट ये फिगर आपको याद रखनी है, पैंतीस हजार करोड़ रुपए दिए गए हैं कोविड नाइनटीन वैक्सीन के लिए for the next financial year, यानी कि पैंतीस हजार करोड़ डेवलपमेंट वैक्सीन करने के लिए और जो लोगों को मुफ्त में लगाई जाएगी कोविड नाइनटीन की वैक्सीन उसके लिए अलॉट किए हैं गवर्नमेंट ने। ये बहुत इंपॉर्टेंट फिगर है, थर्टी फाइव थाउजेंड करोड़, ये याद रखनी है आपको। नेक्स्ट इसमें क्या देखने वाली चीज है कि टोटल हेल्थ आउटले जो कि नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर में गवर्नमेंट करने वाली है, वो करने वाली है दो लाख तेईस हजार आठ सौ छियासी करोड़। तो आपको राउंड फिगर एक याद करनी है, two lakh twenty three thousand lakh crore government खर्च करने वाली है हेल्थ पे, जो कि अप्रोक्सीमेटली है 1.8% ऑफ द जीडीपी, जो कि आप फिगर में देख रहे होंगे 1.8% of the GDP government health पे स्पेंड करने वाली है। गवर्नमेंट का टारगेट अराउंड 4% है कि हेल्थ के ऊपर हम करना चाहते हैं, 2.5% हम करेंगे अराउंड 2024 तक। तो ये बहुत क्वांटम जंप है जो कि पिछले साल सिर्फ 1.5% ऑफ द जीडीपी हम हेल्थ पे स्पेंड कर रहे थे, अब 1.8% गवर्नमेंट नेक्स्ट ईयर में, जो कि अमाउंट होता है अप्रोक्सीमेटली 2.23 लाख करोड़ गवर्नमेंट खर्च करने वाली है हेल्थ सेक्टर पे है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट फिगर आपको याद रखनी है। और लास्टली इस पिलर के अंडर क्या कहा है गवर्नमेंट ने, एक national commission for allied health care professionals bill लाया जाएगा गवर्नमेंट द्वारा। तो एक ये बिल है वो गवर्नमेंट लाएगी, जिसके बारे में जब आएगा बिल तब हम इसको डिटेल में समझेंगे। अभी आपको इतना ही याद रखना है कि एक बिल लाया जाएगा हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स के लिए। तो दोस्तों ये था हमारा first pillar health and wellbeing. तो इसके अंदर फिगर्स आपको याद रखनी है, पीएम आत्मनिर्भर स्वस्थ भारत योजना के बारे में याद रखना है और टोटल कितना कोविड वैक्सीन को दिया गया है वो आप फिगर याद कर सकते हैं। अगले पिलर पे आ जाते हैं, physical, financial, capital and infrastructure. इसको हम डिटेल में समझेंगे अच्छे से, काफी सारे फिगर्स हैं तो आप देख सकते हैं, थोड़ा बहुत आप जिसमें से जो ग्रास्प कर सके, याद रख सके वो आप देख सकते हैं। सबसे पहले देख लेते हैं कि क्या इंपॉर्टेंट है, रोड कंस्ट्रक्शन पर डे। तो गवर्नमेंट अभी करंट फाइनेंशियल ईयर में अराउंड 28 किलोमीटर एक दिन में रोड कंस्ट्रक्शन थी गवर्नमेंट की। अगले साल ये अराउंड 22 किलोमीटर पर ईयर बनाएगी। तो यहाँ पे थोड़ा ड्रॉप है। नेशनल रेल प्लान एक गवर्नमेंट लाई है जिसके अंदर का एम क्या होगा कि हम एडिक्वेट रेल इंफ्रास्ट्रक्चर बना सकें। अभी सीट्स नहीं मिलती हैं लोगों को, वेटिंग लिस्ट बहुत लंबी होती है, तो रेल इंफ्रास्ट्रक्चर को रीवैम्प करा जाएगा बाय 2030, ठीक है। और वो इस, इस हिसाब से बनाया जा रहा है कि जो हमारी पॉपुलेशन 2050 तक होगी उसको केटर कर सके। तो 2030 तक रेल इंफ्रास्ट्रक्चर एडिक्वेट कर लिया जाएगा, ऐसा ये बजट कह रहा है। और ऑब्जेक्टिव क्या है कि जो हमारा फ्रीट है, जो कि फ्रीट जो माल जाता है, हम एक जगह से दूसरी जगह ट्रांसफर करते हैं, वो अभी क्या है, शेयर होता है जो रेलवे का 27% है करंटली, कि 20% 27% जो है वो बाय रेलवे ट्रांसपोर्ट होता है। गवर्नमेंट का एम है कि इसको इंक्रीज करके 45% कर दिया जाएगा। तो इसके लिए गवर्नमेंट आपको पता ही है क्या क्या कर रही है, ये हमने डिस्कस किया है current affairs सीरीज में। Eastern western dedicated freight corridors बना रही है जिसमें कि सिर्फ मालगाड़ियां ही चलेंगी। तो इससे क्या होगा, एक तो कैपेसिटी आपकी जो नॉर्मल लाइंस पे है पैसेंजर की उसमें इंक्रीज हो जाएगी, और प्राइवेट पार्टिसिपेशन भी है इन कॉरिडोर्स के अंदर। और उससे क्या होगा, जो शेयर है फ्रीट का बाय रेलवेज वो बढ़ जाएगा, क्योंकि जो ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट है उन डेडिकेटेड फ्रीट कॉरिडोर्स पे बहुत कम हो जाएगी। तो ये गवर्नमेंट का एम है इस रेलवे इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर, ठीक है।
अगला 100% electrification of broad gauge routes by 2023 कर देंगी गवर्नमेंट, 100% इलेक्ट्रिसिटी हो जाएंगे ये। और automatic train protection system indigenously develop किए जाएंगे, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। फिर देख लेते हैं पावर सेक्टर के लिए क्या कहा गया। पावर सेक्टर के लिए कहा गया कि हम 139 गीगावाट ऑफ इंस्टॉल्ड कैपेसिटी करेंगे, करी है हमने पिछले 6 सालों में, ठीक है। और ये सब ये गवर्नमेंट के क्या क्या अचीव करा है वो पता है, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। Revamped reforms based result link power distribution scheme will be launch, ये एक नई स्कीम करी जाएगी लॉन्च, 3,05,000 करोड़ फॉर नेक्स्ट 5 ईयर्स। तो इतना अमाउंट ये एक पावर सेक्टर डिस्ट्रीब्यूशन के लिए अंदर जो स्कीम है उसके लिए दिए जाएंगे, गवर्नमेंट ने कहा है। और lastly hydrogen energy mission will be launch, hydrogen से एनर्जी बनाने के लिए एक मिशन लॉन्च करेगी गवर्नमेंट। तो इसमें फिगर इंपॉर्टेंट ये 3 लाख करोड़ वाली है 5 साल के अंदर जो दिए जाएंगे revamped reformed based result linked power distribution sector scheme को। पोर्ट्स के बारे में जान लेते हैं कि पोर्ट शिपिंग के बारे में क्या क्या कर रहा है। पीपीपी मोड में लाएगी गवर्नमेंट पोर्ट्स के ऑपरेशन को, प्राइवेट सेक्टर पार्टिसिपेशन लाएगी, सब्सिडी दी जाएगी फॉर मर्चेंट शिप फ्लैगिंग, ठीक है, ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। रिसाइकलिंग ऑफ शिप्स एक्ट को इनैक्ट किया जाएगा, ये मतलब इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ये इसको आप देख सकते हैं, याद करना इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, ठीक है। इसमें इंपॉर्टेंट क्या है, लॉजिस्टिक परफॉर्मेंस इंडेक्स में गवर्नमेंट ने कहा है कि 2014 में हमारी रैंक 54 थी, अब वो 44 हो गई है 2018 में। तो ये बहुत अच्छा हमने इंप्रूव करा है लॉजिस्टिक, ऐसा कह रही है गवर्नमेंट। पीएनजी से रिलेटेड देख लेते हैं, उज्ज्वला स्कीम के अंदर 1 करोड़ और बेनिफिशियरीज लाए जाएंगे, 100 मोर डिस्ट्रिक्ट को सिटी गैस डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क में लाया जाएगा, यानी कि जो घर में गैस मिलती है उसके अंदर 100 डिस्ट्रिक्ट और लाए जाएंगे जो पाइप्ड गैस घर तक पहुंचाएंगे, ठीक है। और independent gas transport operator will be set up. Infrastructure में क्या कह रही है गवर्नमेंट और कि एक बिल लाया जाएगा जो कि सेटअप करेगा डीएफआई को। तो डीएफआई क्या होता है, डेवलपमेंट फाइनेंस इंस्टीट्यूशन लाएगी गवर्नमेंट, जो कि बनाया जाएगा, जो कि सिर्फ फोकस करेगा लोन्स देने को सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स के लिए। तो गवर्नमेंट ने डीएफआई बिल लाएगी जो कि फोकस करेगा सिर्फ की सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग को, और इसका नाम क्या होगा, national bank for financing infrastructure and development, NABFID इसकी शॉर्ट फॉर्म होगी। तो ये गवर्नमेंट एक नया बिल लाने वाली है 2021 के अंदर, जो कि बजट में कहा गया कि हम लाएंगे और ऐसा एक इंस्टीट्यूशन सेटअप करेंगे जो सिर्फ सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग के लिए होगा। तो इस वजह से बहुत ज़्यादा सपोर्ट मिला मार्केट्स को, फाइनेंशियल मार्केट्स को, क्योंकि इंफ्रास्ट्रक्चर पे गवर्नमेंट ने फोकस किया है। और national monetisation pipeline of brownfield infrastructure assets, ये भी गवर्नमेंट करेगी। तो नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन है जिसके अंदर मैं आपको डिटेल में बताऊंगा आगे कि कौन सी ईयर में कितना पैसा खर्च करना है, वो हम आगे आने वाले में देखेंगे। अभी यही है कि national monetisation pipeline of brownfield infra assets government करने वाली है।
अर्बन डेवलपमेंट में देख लेते हैं क्या क्या गवर्नमेंट ने फोकस रहा। जल जीवन मिशन जो है वो अर्बन के लिए भी अब लाया जाएगा, जिसके अंदर की 100% वाटर कनेक्शन दिए जाएंगे अर्बन एरियाज में भी। अब अर्बन स्वच्छ भारत मिशन के अंदर एक लाख करोड़, एक लाख इकतालीस हजार करोड़ दिए जाएंगे अगले पांच साल में। 2200 करोड़ रुपए दिए गया है 42 अर्बन सेंटर्स को टू टैकल एयर पोल्यूशन। तो ये आप कभी लिख सकते हैं किसी, अ, लॉन्ग आंसर में भी कि इतना दिया है गवर्नमेंट ने एयर पोल्यूशन को टैकल करने में। मेन इसमें सबसे इंपॉर्टेंट नई चीज क्या रही, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, वॉलंटरी व्हीकल स्क्रैपिंग पॉलिसी लाई जाएगी। जो पुराने व्हीकल्स हैं उनको स्क्रैप करने के लिए एक पॉलिसी दी जाएगी। तो इसकी वजह से ही जो आपने देखा होगा कि जो, अ, शेयर मार्केट में जो ऑटो रिलेटेड सेक्टर के शेयर थे वो बहुत भागे थे, क्योंकि क्या होगा कि जब पुरानी गाड़ी स्क्रैप करेगी, गो-, लोग स्क्रैप करेंगे तो नई गाड़ी ऑटोमेटिकली बिकेंगी। तो इस वजह से वॉलंटरी व्हीकल स्क्रैपिंग पॉलिसी लाई जाएगी। अभी अभी वॉलंटरी रखा जाएगा उसे और बाद में उसे धीरे धीरे मैंडेटरी कर दिया जाएगा, क्योंकि जब भी गवर्नमेंट कोई ऐसी पॉलिसी लाती है तो पहले उसे वॉलंटरी ही रखा जाता है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आप याद रखिए कि वॉलंटरी व्हीकल स्क्रैपिंग पॉलिसी लाएगी government. Innovative PPP models to augment public bus transport, इसके अंदर भी बस ट्रांसपोर्ट को अंदर भी प्राइवेट पार्टिसिपेशन लाएगी गवर्नमेंट। और metro light and metro neo for tier 2 and peripheral tier 1 cities के अंदर मेट्रो लाइट और मेट्रो नियो इंट्रोड्यूस करेगी गवर्नमेंट। तो इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर ये सारे प्रपोजल्स हैं गवर्नमेंट के जो आने वाले वर्षों में किए जाएंगे। और थोड़ा सा देख लेते हैं इसके अंदर, इसके अंदर एफडीआई जो है उससे रिलेटेड क्या गवर्नमेंट ने रिफॉर्म्स लाने की बात की है वो देख लेते हैं। तो ये आप फिगर में देख रहे हैं कि अभी इस quarter one of the current financial year में जो एफडीआई थी बहुत गिर गई थी ड्यू टू कोविड, लोग पैसा यहाँ से निकाल रहे थे और सेफ हेवंस में लगा रहे थे। तो माइनस पॉइंट एट परसेंट से अब क्वार्टर टू में जो थी वो 24.6 एफडीआई आई है। तो गवर्नमेंट आने वाले वर्षों में भी अपने जो फाइनेंशियल सेक्टर रिफॉर्म्स है वो कंटिन्यू करेगी और एफडीआई जिससे बढ़ के आए। तो इसमें क्या-क्या स्टेप्स लिए हैं ये एक ब्रीफ देख लेते हैं। तो ये क्या कह रहे हैं कि rationalise single security market code लाया जाएगा बाय 2022 तक। जो सिक्योरिटीज मार्केट है, शेयर मार्केट होगी, मनी मार्केट हो गई या फिर बॉन्ड मार्केट होगी, इन सब के लिए एक सिंगल कोड बना जाएगा 2022 तक। वर्ल्ड क्लास फिनटेक हब लाया है गिफ्ट सिटी आईएफएससी में, ये पता ही है गुजरात में गिफ्ट सिटी है जो फाइनेंशियल, वहां पे वर्ल्ड क्लास फिनटेक हब बनाया जाएगा। Permanent institutional framework for corporate bond market के लिए बनाया जाएगा। सेबी को एक रेगुलेटर को ज्यादा रोल दिया जाएगा। और डब्ल्यूडीआरआई यानी कि warehousing development and regulatory authority को ज्यादा वो दिया जाएगा फोकस या ज्यादा रोल दिया जाएगा in commodity market ecosystem. Investor charter लाया जाएगा अक्रॉस ऑल फाइनेंशियल प्रोडक्ट्स और इंश्योरेंस एक्ट को अमेंड करके एफडीआई लिमिट इंक्रीज कर दिया है 49% से इंश्योरेंस सेक्टर में 74% इंक्रीज कर दी गई है एफडीआई। ये आने वाली स्लाइड्स में हम देखेंगे। और सबसे इंपॉर्टेंट जो आपको याद रखना है इसके अंदर, बैड बैंक गवर्नमेंट ने फाइनली अप्रूव कर दिया कि हम एक बैड बैंक बनाएंगे जिसका कि नाम है एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी लिमिटेड। एक बनाई जाएगी कि जो पीएसयू बैंक्स हैं उनके एनपीएस को कंट्रोल करने के लिए ये बैड बैंक जिसको कहा जा रहा है वो सारे लोन्स एनपीएस टेक ओवर कर लेगा और पीएसयू बैंक्स की जो बैलेंस शीट है वो अच्छी हो जाएगी, साफ सुथरी हो जाएगी, जिससे क्या होगा वो ज्यादा क्रेडिट दे पाएंगे गवर्नमेंट के रेगुलेशन के अंदर रहते रहते। तो एक बैड बैंक भी याद रखना है आपको, एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी लिमिटेड बनाई जाएगी by the government to take over the NPS of the PSU banks. Industry से रिलेटेड देख लेते हैं, PLI launch to create a manufacturing global champion across 13 sectors. तो क्या है, प्रोडक्ट लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम लाई जाएगी, जैसे कि फोकस जिसका कि बेसिकली वाइट गुड्स पे है, यानी कि इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स पे, इंडिया को इलेक्ट्रॉनिक हब बनाना चाहती है गवर्नमेंट। तो 13 सेक्टर के अंदर प्रोडक्ट लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम लाई जाएगी गवर्नमेंट द्वारा विद 1.97 लाख करोड़ ओवर नेक्स्ट 5 ईयर्स। तो ये भी इंफ्रास्ट्रक्चर पे फोकस रखते हुए इतना ज्यादा स्पेंडिंग है, ये भी एक बहुत अच्छी बात रही इसके अंदर। नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन के अंदर 7400 प्रोजेक्ट और ला दिए गए। तो नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन क्या है कि गवर्नमेंट ने एक टारगेट सेट किया है कि जिसके अंदर 102 लाख करोड़ रुपए गवर्नमेंट स्पेंड करने वाली है अगले आने वाले 5 सालों में 2025 तक। तो ये आपको फिगर्स याद रखनी है, 102 लाख करोड़ और अगले 2025 तक गवर्नमेंट स्पेंड करेगी 7400 प्रोजेक्ट्स के ऊपर, गवर्नमेंट ने ये कहा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन। और ये तो जो डिस्ट्रीब्यूशन चार्ट में आप देख रहे हैं, ये हमारे एग्रीकल्चर और इंडस्ट्री और सर्विसेज कितना कंट्रीब्यूट करते हैं as a percentage of GDP है, यानी जीडीपी में कितना कंट्रीब्यूट करते हैं, ये वही चार्ट में दिखा रहा है। अराउंड 17-18% एग्रीकल्चर, देन 22% अराउंड मैन्युफैक्चरिंग एंड सर्विसेज में अराउंड 56 के अराउंड ये कंट्रीब्यूट करते हैं। Mitra scheme will be introduced to create world class infrastructure for global champions in textile sector. Textile sector में 7 नए टेक्सटाइल पार्क्स बनाएगी गवर्नमेंट इन नेक्स्ट 3 इयर्स। अगले पिलर पे आ जाते हैं inclusive development for aspirational India. तो इंक्लूसिव डेवलपमेंट में क्या क्या कहा रही है गवर्नमेंट, एग्रीकल्चर पे फोकस रहेगा, स्वामित्व स्कीम लगाई जाएगी, सब स्टेट्स को इसके अंदर इंक्लूड किया जाएगा। यह हमने देखा था गवर्नमेंट स्कीम्स एंड मिशंस के वीडियो में, तो इसको दोबारा एक्सप्लेन नहीं करूंगा, वो आप देख सकते हैं, मैं लिंक आपको दे दूंगा डिस्क्रिप्शन के अंदर। Expansion of operation green scheme to include 22 perishable products, ये ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं top to total green scheme में, गवर्नमेंट स्कीम्स एंड मिशंस वाली वीडियो में। 1000 new more mandis to be integrated with eNAM. eNAM जो है नेशनल एग्रीकल्चर जो पोर्टल है, वहां पे जहां पे ऑनलाइन सेल कर सकते हैं किसान, वहां 1000 और मंडीज इंटीग्रेट की जाएंगी। फिशरीज के अंदर development of fishing harbours, fish landing centres करेगी government. Multipurpose seaweed park setup होगा तमिलनाडु में। तो ये इंपॉर्टेंट है कि मल्टीपर्पज सीवीड पार्क कहां सेटअप कर रही है गवर्नमेंट, तमिलनाडु में।
माइग्रेंट वर्कर्स पे गवर्नमेंट का फोकस रहा है, स्पेशली आफ्टर कोविड में जो हुआ सिचुएशन, तो वो गवर्नमेंट ने बताया कि हमने क्या क्या किया। One nation one ration card scheme implement की गई across 32 states and union territories. Portal to be launch for gig building and construction workers. तो गिग वर्कर्स जो होते हैं, जो कि परमानेंट वर्कर्स नहीं होते हैं, फ्रीलांसर्स होते हैं, ऑनलाइन वर्कर्स होते हैं, उनको भी गवर्नमेंट एक पोर्टल देगी और सोशल सिक्योरिटी बेनिफिट्स एक्सटेंड करेगी गिग एंड प्लेटफॉर्म वर्कर्स को, जो फ्रीलांसर्स होते हैं उनके लिए। ठीक है, अगला पिलर देख लेते हैं हम, reinvigorating human capital. Human capital पे फोकस है गवर्नमेंट का, तो इसके ऊपर देख लेते हैं गवर्नमेंट क्या क्या स्पेंडिंग करने वाली है। एक higher education commission of India बनाएगी गवर्नमेंट, ये हम ऑलरेडी देख चुके हैं कि ये डिक्लेयर किया गया था पहले भी, अब बनाएगी गवर्नमेंट। और इसका काम क्या क्या होगा, स्टैंडर्ड सेट करेगा हायर एजुकेशन सिस्टम में क्या क्या होने चाहिए, एक्रीडिटेशन देगा वेरियस कॉलेजेस को, रेगुलेट करेगा उन कॉलेजेस को और उनको फंड्स भी प्रोवाइड करेगा। तो higher education commission of India बनाएगी गवर्नमेंट, ये इंपॉर्टेंट है। और सबसे इंपॉर्टेंट जो आपको इस स्लाइड से याद रखना है कि गवर्नमेंट आने वाले करंट साल में 3.5% ऑफ द जीडीपी स्पेंड करेगी एजुकेशन के ऊपर, जो कि हमारा टारगेट है 6% का, तो 3.5% करेगी। ये भी बहुत ज्यादा जंप है, पहले 3% था, अब हम करेंगे 3.5% of the GDP on the education. ठीक, आर एन डी वाला मैं आने वाली स्लाइड में आपको बताऊंगा। अभी हम नेक्स्ट देख लेते हैं एजुकेशन में क्या और कह रहे हैं गवर्नमेंट कह रही है revamped post matric scholarship scheme for welfare of SCs, 100 new Sainik school बनाएगी, 750 स्कूल एकलव्य स्कूल्स बनाएगी ट्राइबल एरियाज के अंदर। स्किल के अंदर कह रही है realigning national apprenticeship training scheme for graduate and diploma holders in engineering, partnership with UAE and Japan in area of skill development and recognition. ठीक है, तो ये, ये इस ह्यूमन कैपिटल की फील्ड में गवर्नमेंट करेगी। तो इसमें आपको higher education commission of India याद रखना है मेन, और कितना परसेंट गवर्नमेंट स्पेंड करने वाली है of the GDP on education. Next इसमें देख लेते हैं ग्लोबल इनोवेशन इंडेक्स के अंदर जो इंडिया की रैंक इस साल कितनी रही थी 2020 में, फोर्टी एट्थ रैंक। तो गवर्नमेंट ने यह दिखाया कि वर्ल्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी ऑर्गेनाइजेशन जो कि GII global innovation index release करता है, उसके अंदर हमारी रैंक कैसे इंप्रूव हुई है ईयर ऑन ईयर। तो इनोवेशन पे भी फोकस रहेगा। तो अगला पिलर देख लेते हैं, इनोवेशन एंड आरएनडी पे ही है। तो इसमें गवर्नमेंट क्या क्या कह रही है ये देख लेते हैं। इसके अंदर गवर्नमेंट क्या करेगी, पहला एनआरएफ 50,000 करोड़ ओवर 5 इयर्स। तो नेशनल रिसर्च फाउंडेशन बनाएगी गवर्नमेंट जो कि रिसर्च पे फोकस करेगी, और इसके लिए गवर्नमेंट 50,000 करोड़ रुपए देने वाली है आने 5 सालों में। नेक्स्ट 1500 करोड़ देने वाली है to promote digital modes of payment, digital payment के लिए 1500 करोड़ दिए गए हैं। National language translation mission government लाएगी, जिस, जिसके अंदर क्या होगा, जो गवर्नेंस और पॉलिसी रिलेटेड नॉलेज है वो अलग-अलग मेजर इंडियन लैंग्वेजेस के अंदर कन्वर्ट करके चीजें लाई जाएंगी लोगों के सामने, जिससे कि वो आसानी से अंडरस्टैंड कर सकें थिंग्स को। तो इसमें आपको एनआरएफ याद रखना है, डिजिटल मोड्स याद रखना है और नेशनल लैंग्वेज ट्रांसलेशन मिशन ये याद रखना है।
अगला देख लेते हैं, PSLV CS51 to be launched by New Space India Limited. तो गवर्नमेंट ने एक कमर्शियल आर्म बनाई थी इसरो की, जो कि कमर्शियली सेल करेगी इसरो के प्रोडक्ट्स थ्रू आउट द वर्ल्ड। तो उसके अंदर गवर्नमेंट PSLV C51 launch करेगी by New Space India Limited. उसके अंदर क्या होगा, ब्राजील की अमेजोनिया सैटेलाइट सेंड करेगी और कुछ इंडियन सैटेलाइट भी सेंड करेगी। गगनयान मिशन एक्टिविटी शुरू कर दी गई है, जिसके अंदर की चार एस्ट्रोनॉट्स को ट्रेन किया जा रहा है रशिया के अंदर, और फर्स्ट मैन लॉन्च जो होगा वो दिसंबर 21 के लिए स्लेटेड है, जिसके अंदर की में भेजा जाएगा एस्ट्रोनॉट्स को इंडिया द्वारा, ठीक है। और 4000 करोड़ गवर्नमेंट ने अलॉट की हैं for next five years on the deep ocean mission survey exploration and conservation of deep sea biodiversity. तो डीप ओशन मिशन आपको पता ही है कि जो सी के अंदर जो मिनरल्स हैं उनको एक्सप्लोर करने के लिए, उनको यूटिलाइज करने के लिए गवर्नमेंट 4000 करोड़ रुपए देगी अगले पांच सालों में। तो ये था हमारा fifth pillar innovation and R and D. अब देख लेते हैं लास्ट पिलर पे government minimum government maximum governance. तो मोदी जी पहले साल से ही जब से इलेक्ट होके आए हैं एज अ पीएम यही कहते हैं मिनिमम गवर्नमेंट मैक्सिमम गवर्नेंस। तो इसके अंदर गवर्नमेंट और क्या रिफॉर्म्स लाने वाली है, रिफॉर्मिंग ऑफ ट्रिब्यूनल्स, जो अलग अलग ट्रिब्यूनल्स हैं उनको रिफॉर्म करेगी। National commission of health care professionals लाएगी, ये मैं आपको बता चुका हूँ पहले हेल्थ वाले पिलर में भी। और national nursing and midwifery commission bill, ये बिल भी गवर्नमेंट लाएगी। तो हेल्थ केयर से रिलेटेड दो बिल्स लाएगी, रिफॉर्म करेगी ट्रिब्यूनल्स को, ये याद रखना है। अगला, proposed conciliation mechanism with mandate for quick resolution of contractual disputes with CPSE, यानी जो सेंट्रल गवर्नमेंट पीएसयूज हैं, ऑर्गेनाइजेशन है, उनसे जो डिस्प्यूट हैं वो कॉन्ट्रैक्चुअल डिस्प्यूट को रिजॉल्व करने के लिए कॉन्सिलेशन मैकेनिज्म लाएगी, जिससे कि जल्दी से जल्दी ये डिस्प्यूट रिजॉल्व हो सकें। 300 करोड़ दिए जा रहे हैं गोवा गवर्नमेंट को for diamond jubilee celebrations of their liberation from Portuguese rule. तो ये 300 करोड़ दिए जा रहे हैं गोवा को और 1000 करोड़ दिए जाएंगे वेलफेयर ऑफ टी वर्कर्स को। तो दोस्तों ये थे छह के छह पिलर्स जो कि आज के वीडियो में हमने देखे। अगली वीडियो में हम बचे हुए बजट से टॉपिक देखेंगे। तब तक के लिए आप ये वीडियो ध्यान से देखिए, एक बारी जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं वो लिख लीजिए अच्छे से। और अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में। और दोस्तों यदि आप नए हैं हमारे चैनल पे तो प्लीज इसे सब्सक्राइब कर लीजिए एंड बेल आइकन को हिट कर लीजिए, जिससे कि आने वाले ऐसे ही वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप इन वीडियोस का लाभ उठा सकें। दोस्तों अगर यदि आपने यहाँ तक वीडियो देख ही लिया है तो आपको अच्छा ही लगा होगा, तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिए, एज वही हमारा रिवॉर्ड है इतनी मेहनत करने का। तो दोस्तों अब हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye and happy learning.